जय हिंद दोस्तों, आप ही के अपने YouTube channel study job today में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं जयपुर में चल रही सेना भर्ती रैली से संबंधित आज की अपडेट। आप हमारे YouTube channel पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर ऑन कीजिए ताकि सेना भर्ती रैली से संबंधित कोई भी अपडेट आए तो सबसे पहले आपको हमारे चैनल के माध्यम से मिल सके। आइए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। CISF ground Kunda Amer Jaipur में सेना भर्ती रैली का आयोजन जयपुर, सीकर एवं टोंक जिले के अभ्यर्थियों के लिए किया जा रहा है। आज की भर्ती सोल्जर जीडी के पद पर जयपुर जिले की किशनगढ़, रेनवाल, बस्सी, सीकर जिले की लक्ष्मणगढ़ तहसील के अभ्यर्थियों के लिए आयोजित हुई। आज की भर्ती के लिए सेना ने कुल चार हजार तीन सौ अठहत्तर युवाओं को रैली में शामिल होने के लिए बुलाया था। इन युवाओं में से सेना भर्ती रैली में शामिल होने के लिए कुल तीन हजार एक सौ बयासी युवा ही रैली में शामिल हो पाए। प्रत्येक दिन की तरह आज भी 200 युवाओं को एक साथ एक बैच में एक ग्रुप में दौड़ाया गया। प्रत्येक बैच में रनिंग पास करने वाले युवाओं की बात करें तो प्रत्येक बैच में 30 से लेकर 40 तक युवा रनिंग में पास हो रहे हैं। आज किसी बैच में 30 से कम युवा भी रनिंग में पास हुए, किसी में 28, किसी में 25, ऐसे कुछ युवा भी किसी किन्हीं बैचों में पास हुए हैं। टाइमिंग की बात करें तो प्रत्येक दिन की तरह टाइमिंग आज भी 5 मिनट 20 सेकंड से 5 मिनट 30 सेकंड तक रहा। रनिंग पास करने वाले युवाओं को जिक जैक बैलेंस से गुजरना पड़ता है, उसके बाद बीम से गुजरना पड़ता है। प्रत्येक युवा को पास होने के लिए कम से कम छः बीम लगानी होती हैं। एक्सीलेंट लगाने के लिए दस बीम लगानी होती है। छः बीम के लिए युवा को सिक्सटीन मार्क मिलते हैं। दस बीम लगाने के लिए युवा को फोर्टी मार्क्स पूरे मार्क्स मिलते हैं। रनिंग के मार्क्स की बात करें तो ग्रुप फर्स्ट में रनिंग लगाने वाले युवा को सिक्सटी मार्क्स मिलते हैं। ग्रुप सेकंड में जो युवा रनिंग लगाता है उसे फोर्टी एट मार्क्स मिलते हैं। बीम के और रनिंग के जो मार्क्स होते हैं वो आपके रिटर्न एग्जाम के साथ में जब फाइनल मेरिट होती है तो फिजिकल और रिटर्न एग्जाम के आधार पर ही आपकी फाइनल मेरिट तैयार होती है। तो उसमें जो फिजिकल में जो अच्छे नंबर ले लेता है युवा, वो युवा अगर लिखित परीक्षा में कम क्वेश्चन भी सही करता है तो भी उसका चयन हो जाता है। ऐसे में युवा को अपने एक्सीलेंट लगाने के लिए अपना पूरा जोर लगाना चाहिए।
रनिंग के बाद फिजिकल की बात करें तो फिजिकल में बहुत ही कम युवा बाहर होते हैं। हाइट में कुछ युवा ज़रूर बाहर होते हैं, बाकी चेस्ट में तो कोई भी युवा मुश्किल से पूरे दिन में दो चार युवा ही बाहर होते हैं। इसके बाद में डॉक्यूमेंट चेक होता है। डॉक्यूमेंट चेक होने में दिन भर का समय हो, लगता है। पूरे दिन डॉक्यूमेंट चेक होते हैं। अधिकारियों को एक एक डॉक्यूमेंट बड़ी बारीकी के साथ चेक करना होता है। उसके बाद अभ्यर्थियों को मेडिकल की परीक्षा से गुजरना होता है। मेडिकल के लिए अभ्यर्थियों को दूसरे दिन के लिए बुलाया जाता है। अगर किसी कारणवश अभ्यर्थी की संख्या अधिक होने के कारण अगर दूसरे दिन मेडिकल नहीं भी होता है तो तीसरे दिन मेडिकल के लिए बुलाया जा सकता है या फिर चौथे दिन बुलाया जा सकता है। ऐसे में जो अभ्यर्थी मेडिकल फिट होते हैं उनको लिखित परीक्षा के लिए बुलाया जाता है। लिखित परीक्षा आपकी मई मंथ में होने की संभावना है। जो अभ्यर्थी मेडिकल में पास होते हैं उन अभ्यर्थियों को मेरी यही सलाह रहेगी कि वो अपने एग्ज़ाम की तैयारी करने के लिए किसी भी कोचिंग संस्थान से कोचिंग ले सकते हैं और अपनी तैयारी को मजबूत बना सकते हैं, जिससे अपना सिलेक्शन पा सकें। मैं तो युवाओं को यही सलाह देना चाहूँगा कि जिस दिन उनका मेडिकल हो जाता है उसके दूसरे दिन से ही उन्हें कोचिंग संस्थान में अपनी तैयारी करने के लिए जाना चाहिए। दोस्तों, यही थी आज की 18 मार्च 2021 की जयपुर सेना भर्ती रैली की अपडेट। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एवं अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर कीजिए। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर ऑन कीजिए ताकि सेना भर्ती रैली से संबंधित कोई भी अपडेट आए तो सबसे पहले आपको हमारे चैनल के माध्यम से सही एवं सटीक इन्फॉर्मेशन आपको मिल सके। आइए दोस्तों, वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।